हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का welcome है आपके अपने इस चैनल पे। तो बेसिकली आज का ये जो वीडियो है ये उन सभी स्टूडेंट के लिए होने वाला है जो कि JNU के लिए फॉर्म डालना चाहते हैं, BHU के लिए डालना चाहते हैं या फिर यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के लिए। तो आज का ये वीडियो आप लोग कंप्लीट वॉच कर लेना। इस वीडियो में केवल हम लोग उन सेक्शन के बारे में बात करेंगे जहां पर स्टूडेंट अक्सर मिस्टेक कर देता है और वो मिस्टेक उनको उनके एडमिशन में महंगी पड़ती है। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है जो कि अभी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। क्लियर? सो, अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट जो इन्फॉर्मेशन है वो आ, मिलती है। हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जब आपकी काउंसलिंग वगैरह होगी, यूनिवर्सिटीज़ के अलग अलग नोटिफिकेशन आएंगे तो उसकी जो जानकारी है, जो नोटिफिकेशन है, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के माध्यम से सीधे मिल जाएंगे अगर आप वेबसाइट तक नहीं पहुंच पाते। इसके लिए आपको चैनल पर जुड़े रहना है। देखिए, आप लोगों को फॉर्म भरना है, फॉर्म वाला जो सेक्शन है ये सब आपको पता होगा, मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है फॉर्म को कैसे फिल करना है। हम लोग इसके जो मेन स्टेप है उस पर चलते हैं, कौन कौन से फॉर्म में जो है आपके स्टेप है। तो यहाँ पे आपको पहले पर्सनल डिटेल आपको फिल करनी होती है। पर्सनल डिटेल में कुछ भी गलत मत फिल करना क्योंकि वहां पर आपको चेंज करने का मौका नहीं मिलता है। उसके बाद आपका एजुकेशनल डिटेल है, उसके बाद एग्जामिनेशन जो सिटी सेंटर है वो है, एंड फिर जो है आपका यहाँ पे यूनिवर्सिटी एंड प्रोग्राम का है। ठीक है, जो नंबर फोर पे सेक्शन है उसके बारे में मैं बात करूंगा, जैसा कि आप लोगों के जो कोड वगैरह है उसके हिसाब से। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग जो है सबसे पहले इनको हटा देते हैं सबको, ताकि मैं आपको बिल्कुल शुरू से बता सकूं। तो ये वाला जो सेक्शन है यहाँ पे आपको अपनी यूनिवर्सिटी ऐड करनी है। यूनिवर्सिटी ऐड करने के साथ साथ आपको जो कोर्स है वो भी ऐड करना है। तो किस तरीके से ऐड होगा और आप एक से ज्यादा यूनिवर्सिटी को कैसे ऐड कर सकते हो वो भी अभी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है सिलेक्ट यूनिवर्सिटी नेम, तो यहाँ से आपको यूनिवर्सिटी का नाम फिल करना है। तो अपने को जैसे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के लिए सिलेक्ट करना है, हमने वो यहाँ पर फिल कर दिया। अब जैसे यहाँ से आपको कोर्स सिलेक्ट करना है, आपका क्या कोर्स यहाँ पर रहने वाला है, आप किस कोर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हो। तो जैसे कि हमें पॉलिटिकल साइंस के लिए डालना है स्पेशली, ठीक है, तो आपका जो भी कोर्स है आप यहां से देखेंगे, हमने पॉलिटिकल साइंस डाला, उसके बाद ऐड यहां पे करना है। जैसे आप ऐड करेंगे तो यहां नीचे लिखा हुआ आ जाएगा, आप देख लेना कि अगर यहां ऐड हो गया इसका मतलब आपने सही किया है। अब वही यूनिवर्सिटी है, आपको कोई और कोर्स लेना है, जैसे हम इसके नीचे पब पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का कोर्स है ये लेते हैं, इस पर क्लिक करते हैं तो अब ध्यान दीजिएगा इसका कोड अलग है। आप पॉलिटिकल साइंस के लिए कर रहे हो तो यहाँ पे एक्चुअली इसका कोड अलग है, तो मुझे ये नहीं करना, तो मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ। मैंने बाय मिस्टेक कर दिया, मतलब अगर आपको लगे कि ये गलती से हो गया तो वहां से आप रिमूव कर सकते हैं उसको पहले ही। अब ये हो गया BHU के लिए आपने ये कोड डाल दिया, और भी आपका कोई सब्जेक्ट है तो उस सब्जेक्ट के हिसाब से BHU यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और वो आप सब्जेक्ट ऐड करेंगे। अगर आपको एक से ज्यादा सब्जेक्ट के लिए देना है, जैसे वही हमने वापस करते हैं पॉलिटिकल साइंस हमने डाल दिया, उसके बाद हम जैसे ये वाला कोर्स करते हैं ऐड, तो हमने यहाँ पे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी यानी कि BHU में फॉर्म डाला है और हमने दो कोर्स के लिए फॉर्म डाला है, दोनों कोर्स हमारे यहाँ पर ऐड हो गए। तो ये आपको है कि वहाँ पे जब आप दो कोर्स के लिए डाल रहे हो तो यूनिवर्सिटी के नाम भी आपको दो जगह यहाँ पर दिख जाएंगे, कोड अलग अलग दिख जाएगा, सब कुछ आपको यहाँ पे क्लियर होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान में रखना है। अब हम लोग यहाँ पे जैसे JNU के लिए चलते हैं, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के लिए चलते हैं, तो जो है वो आपका यहाँ पे आपको मिल जाएगा, उसका हम जो है फॉर्म डालते हैं। ओके, ये हमने JNU ऐड कर दिया। अब उसके बाद क्या करना है, देखिए जो स्टूडेंट पॉलिटिकल साइंस के लिए स्पेशली प्रिपेयर कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, वो इस इन चीज़ों को अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है। अब जैसे JNU में आपको पता है कि तीन कोर्स है पॉलिटिकल साइंस के लिए बेसिकली। पहला आपका यहाँ पे ही ये पीआईएसएम वाला है, ठीक है, ये मैंने ऐड कर दिया, ये ऐड हो गया। अब यहीं पर मत छोड़ देना, आपको दूसरा कोर्स जो है वो यहाँ पे इसके लिए है पॉलिटिकल साइंस, ये भी आपको ऐड कर देना है। पीआईएसएम ऐड किया, पॉलिटिकल साइंस ऐड किया, उसके बाद हम लोग आईआर ऐड करेंगे, ये हमने आईआर ऐड कर दिया। पेपर अपना एक ही होना है पॉलिटिकल साइंस का HUQP 18, लेकिन यहां पर तीनों कोर्स जब आप डालेंगे, अभी इस साल सिस्टम चेंज हुआ है तो श्योरिटी भी, आई मीन श्योरिटी मैं भी आपको नहीं दे सकता, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि यहां रिस्क मत लेना, तीनों ऐड कर देना, ठीक है। जब JNU अपना काउंसलिंग करवाएगा तीन तीन ऑप्शन आएंगे आएंगे, लेकिन यहां पर भी हम जो है अभी ऐड करेंगे तीनों को, ठीक है। तीनों कोर्स आपको JNU के लिए ऐड करना है अगर आप पॉलिटिकल साइंस का एंट्रेंस दे रहे हैं तो। पीआईएसएम, पियोलम एंड आईराम तीनों आपको ऐड करने हैं, क्लियर। तीनों यहां पर जब आप देख लेना एक बार कि तीनों ऐड हुए, तीन नाम यहां पर आए, तीनों कोर्स आपके ऐड हो गए। अब आप जो है आ, ये BHU का क्लियर किया और मैंने आपको JNU का क्लियर किया। अब अगर आपका और कोई सब्जेक्ट है JNU में, ठीक है, उसके लिए आप करना चाहते हो, जैसे यहाँ पे ज्योग्राफी में करना चाहते हो तो आप ज्योग्राफी ऐड कर सकते हैं, तो मैच कर लेना, कोड उसका चेंज हो जाएगा। आप अगर एक से ज्यादा सब्जेक्ट के लिए एग्जाम दे रहे हो, सोशियोलॉजी के लिए दे रहे हो तो सोशियोलॉजी यहां पर आप ऐड कर देंगे, क्लियर। अब देखिए पिछले साल क्या होता था कि जो है यहां पर कि वन क्लिक में सारी यूनिवर्सिटी सिलेक्ट हो जाती थी, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। इस बार क्या है कि आपको एक एक करके सिलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे मैंने ये दो तीन सिलेक्ट कर लिया, बस इतना ही मेरा है। जब आप यहां से ऐड करते चले जाएंगे ना, ये लिस्ट आपका बड़ा लंबा होता चला जाएगा नीचे नीचे, ठीक है। तो यहां से आपको जो है आ, सारी यूनिवर्सिटी ऐड करनी है अपने कोर्स से। जितनी ज्यादा यूनिवर्सिटी हो सके ना उतनी ज्यादा यूनिवर्सिटी आपके ऐड कर दीजिए। ऐड करने का कोई पैसा नहीं है, यहां से ऐड करने का कोई पैसा नहीं है, वो मैं बता दूं, आप अभी आपको समझा दूंगा। यहां से आप जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा यूनिवर्सिटी जो है ऐड कर दीजिएगा, क्लियर। अब हम लोग यहाँ पे यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली का देखते हैं, तो जो है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली का ये हमने किया। उसके बाद यहाँ से आपको अपना कोर्स सिलेक्ट करना है, जो भी आपका कोर्स है। तो जैसे पॉलिटिकल साइंस के लिए हम लोग लेते हैं तो यहाँ पे दिख जाएगा एमए पॉलिटिकल साइंस दिख जाएगा, ये रहा, ठीक है, ये हमने ऐड कर दिया। तो यहाँ पे यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली अपनी ऐड हो गई। अब इसमें भी अगर आपको एक से ज़्यादा कोर्स लेने हैं तो वो आपको यहीं से क्या करना पड़ेगा, डालना पड़ेगा। जैसे हिस्ट्री भी करना है तो मैंने हिस्ट्री कर दिया, तो हिस्ट्री का कोड आपका अलग हो गया। बट अपने को पॉलिटिकल साइंस का ऐड करना है तो उसका कोड है HUQP 18, ये आपका कोड होना चाहिए।
समझ गए, ये आपने यहां से ऐड कर दिया। अब ये तो मैंने तीन यूनिवर्सिटी का जो इस वीडियो में मैंने बात करी उनका मैंने आपको बताया कि आप JNU को किस तरीके से ऐड कर सकते हैं, BHU को किस तरीके से ऐड कर सकते हैं और यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली को किस तरीके से ऐड कर सकते हैं। अब इसके अलावा भी आपको बहुत सारी यूनिवर्सिटी है जो ऐड करनी है, तो सेम प्रोसेस है, इधर यूनिवर्सिटी का नाम सिलेक्ट करिएगा, इधर कोर्स डालिएगा, देन ऐड करते चले जाइएगा। ऐसे आपको करना है, वन क्लिक में सारी यूनिवर्सिटी सिलेक्ट नहीं होगी, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। अब अगर आपको आ, नाम नहीं पता चल पाते हैं कि कौन सी यूनिवर्सिटी यार कोर्स करवाती है या नहीं करवाती है, तो उसके लिए भी अभी मैं आपको बताऊंगा। इसको हम लोग सेव कर देते हैं यहां से, मुझे बस ये तीन ही आपको बतानी थी। अब ठीक है, उसके बाद आप जो है यहां से नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे, यानी कि नंबर पांच वाला जो टेस्ट पेपर वाला ऑप्शन है उसको हम लोग समझेंगे। ठीक है, तो यहां पे जब हमने किया तो यहां पे देखिए आपको चार ऑप्शन दिखाई देंगे, सिलेक्ट टेस्ट पेपर या सब्जेक्ट, ठीक है, सिलेक्शन। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिख रहे हैं। क्या ये चारों फिल करना कंपलसरी है? जी नहीं, चारों फिल करना कंपलसरी नहीं है। आपका जो सब्जेक्ट है, जैसे आपने पीछे क्या फिल किया, जो पीछे आपने चीजें फिल करी वो यहां पर मैटर करेगी। जैसे हमने पॉलिटिकल साइंस फिल किया तो हमने फर्स्ट में पॉलिटिकल साइंस यहां पे फिल कर दिया। अब यहां पे कोई स्टूडेंट ये नहीं बोलेगा कि सर यहां पे पीआईएसएम नहीं आ रहा है, यहां पे आईआर नहीं आ रहा है। तो यहां पे क्या है, टेस्ट पेपर का जो कोड है ना वो मांग रहा है। तो कोड कौन सा अपना H U Q P eighteen political science के लिए है, आपका कौन सा कोर्स है, आपका कोड उस हिसाब से शो करेगा। तो अब इसी के अंदर पॉलिटिकल साइंस भी है, पीआईएसएम भी है, आईआर भी है, पब, पब्लिक पॉलिसी है, पब एड है, सारे जो है इसी कोड में है। ठीक है, ये कोड यहां पर हो रहा है, टेस्ट पेपर यहां पे हो रहा है, वहां पे प्रोग्राम हुआ था, वहां कोर्सेस ऐड हुए थे पीछे वाले सेक्शन में, और यहां पे क्या हो रहा है, यहां पे कोड ऐड हो रहा है कि उन सारे प्रोग्राम के लिए आप कौन सा कोड ऐड करना चाहते हो। तो जो आपका सब्जेक्ट का कोड है वही आप देंगे। तो अपना पॉलिटिकल साइंस का था तो हमने पॉलिटिकल साइंस दे दिया। अब नीचे हमने नोट एप्लीकेबल कर दिया क्योंकि हमें एक ही यहाँ पर एग्जाम देना है। अब अगर आपको एक से ज्यादा देना है तो आप यहाँ पे अपने सब्जेक्ट का नाम, अपना जो कोड है वो कोड यहाँ पर डालेंगे। ठीक है, हालांकि यहाँ पे आपको सब कुछ मिल रहा है, क्लियरली यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। जैसे हिस्ट्री का हमने वहां ऐड किया था तो हमने हिस्ट्री डाल दिया। अब दो मुझे नीचे वाले खाली छोड़ने क्योंकि हमें दो ही पेपर देने, हमने चाहे पीछे कितने भी यूनिवर्सिटी ऐड करिए लेकिन सब्जेक्ट हमने यही फिल किए थे। बस इतना करना है और सेव कर देना है। अगर ये नहीं हो तो नोट एप्लीकेबल कर देना, तो फिर जो है ये आगे प्रोसेस हो जाएगा। क्लियर, ये हो गया आपको। बस ये दो सेक्शन है जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब अगर आप यहां मिस्टेक कर देते हो तो फिर दिक्कत हो जाता है कि आपने यूनिवर्सिटी ऐड नहीं करी, यहां टेस्ट पेपर में तो आपने पॉलिटिकल साइंस ले लिया, दिक्कत कहां आ रही है, स्टूडेंट कहां कंफ्यूज हो रहे थे कि यहां पे कोर्स तो दे रहे हैं लेकिन पीछे यूनिवर्सिटी ऐड नहीं कर रहे। यूनिवर्सिटी ऐड नहीं करोगे तो कोर्स फिर का, क्या मैटर करेगा। ठीक है, पेपर तो हो जाएगा लेकिन आपने यूनिवर्सिटी ही वो ऐड नहीं करी जो आपको लेनी थी। तो इसलिए सही से ध्यान करके और यूनिवर्सिटी को फिल करेंगे। एक यहाँ पे स्टूडेंट मुझे पूछ रहे थे कि यहाँ पे मीडियम ऑफ टेस्ट पेपर में हमारा कोई मीडियम सिलेक्ट नहीं हो रहा है, हिंदी इंग्लिश किस में हम सिलेक्ट करें। तो देखो यार, आपके जो ये सब्जेक्ट है ना, सॉरी, तो ये जो आपके सब्जेक्ट थे ना, इनमें क्या है कि जो है बाइलिंगुअल है, हिंदी इंग्लिश दोनों के अंदर ये आपके पेपर होंगे। जैसे।